जय श्री राम सभी भक्तों को, जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए क्या जो है संकट हमारे शरीर के अंगों को भी खा सकते हैं, हमारे अंदरूनी अंगों को जो है कैसे खराब कर सकते हैं। तो आज की वीडियो इसी विषय पे होने वाली है, हमारे साथ अंत तक बने रहना, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा सदैव आपके परिवार पर बनी रहे और मेरी जगत जननी माँ भवानी अम्ब की कृपा सदैव आपके घर में वास करे। जय माता। ये सच्चाई है कि संकट क्या किडनी को खराब कर सकते हैं, लीवर को खराब कर सकते हैं। फिर कई व्यक्ति कोई ज़्यादा पढ़े लिखों का एक ऐसा भी कमेंट आ सकता है तो डॉक्टरों की जरूरत ही क्या है अगर बाबा ही सब कुछ सही कर दे। देखिए, सबसे बड़ी बात मैं आपको ये सच्चाई बताता हूँ, क्या होता है कि जो ये कारण क्यों होता है, किस कारण से होता है, कैसे ये प्रक्रिया होती है, इन सारी बातों पर आपको स्टेप बाय स्टेप सब जवाब दूंगा। क्या है कि अगर कोई किसी व्यक्ति के ऊपर कोई तंत्र क्रिया करी जाती है, कोई शमशान क्रिया करी जाती है, मरघट क्रिया की जाती है या मारासन क्रिया करी जाती है, उस क्रिया के अंदर अगर कोई चाहता है कि ये व्यक्ति खत्म हो जाए, मार दिया जाए या किसी भी प्रकार से या रोगग्रस्त होकर मरे, तड़प तड़प कर मरे, तो उसी प्रकार से उसकी क्रिया की जाती है। अब ये तो हो गया। फिर कुछ ऐसा भी होता है कि संकट जो होते हैं, मान लो किसी की इच्छा होती है कि मैं मान लो मेरे शरीर में कोई रोग नहीं है, बीमारी नहीं है और मरना मैं चाहता नहीं, अचानक मुझे अगर कोई रोग लग जाए या कोई बीमारी हो जाए, मैं काफी लंबे समय से, और मैं उस बीमारी में तड़पूं और मेरी कदर ना हो और मैं बेचैन हूं और मैं अपनी आई में ना गया हूं, तो मेरे मरने की इच्छा नहीं है, लेकिन मैं मर गया, किसी कारणवश मर गया। अब उस मरण उपरांत मेरी आत्मा जो है वो भटक में रहती है, क्योंकि मेरी इच्छा मरने की नहीं थी, मेरी इच्छा मरने की नहीं थी, मेरी इच्छा जीने की थी। तो वो जब अपनी प्रेत योनि में आती है, जिस भी शरीर में, मान लो किडनी डैमेज हुई तो किडनी का प्रभाव जो है दूसरे शरीर में जाकर वो करेगी। प्रभाव कैसे करती है? ये शरीर में ये आत्मा धीरे धीरे बलवान होती रहती है, धीरे धीरे इनकी ताकत बढ़ती रहती है, जितनी पुरानी उतनी ज्यादा बलवान होने लग जाती है। तो शरीर में जब ये प्रवेश कर जाती है, प्रवेश करने उपरांत उसके बाद आपके शरीर में उस प्रकार की मूवमेंट करती है जिस प्रकार की मूवमेंट इनकी बॉडी में होती है।
आप उस मोमेंट में क्या करते हो, कोई गोली खा लेते हो, लगातार गोलियाँ खाते रहते हो, जैसे कि पेन किलर, किसी के शरीर में सिर में दर्द होना, कोई माइग्रेन है तो माइग्रेन सिर दर्द की गोली खा ली, कोई आपको लगातार गोली खा, गोली की आदत डल जाती है आपको, हर दो दिन बाद आपको दर्द होने लग जाता है, फिर डॉक्टर को दिखाते हो, फिर डॉक्टर के दिखाने के बाद रिपोर्ट में कुछ नहीं आता है, लेकिन फिर भी आप कहते हैं कि गोली खाते थोड़ी देर आराम आ जाता है, दर्द ऐसा हो जाता है कि सही बार सर फटने को हो जाता है, और फिर फिर क्या करें, लेकिन गोली खाते हो पाँच दस मिनट के लिए आराम होता है, क्योंकि उस समय वो संकट थोड़ा सा आपसे दूर होता है।
रिपोर्ट में कुछ नहीं।
गोली का प्रभाव नहीं, ताकि आपके शरीर की प्रक्रिया अचानक वो दवाई खाने के सेवन से आपके शरीर में ऐसे रोग उत्पन्न हो जाते हैं जिन रोगों की आपको आवश्यकता नहीं थी। फिर वो रोग धीरे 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 बॉडी में फैलते जाते हैं, फिर वो उसी प्रकार से किसी की किडनी डैमेज हो जाती है, किसी का लीवर डैमेज हो जाती है, और कुछ ये डैमेज होने के बाद उसकी अकाल मृत्यु हो जाती है। और ये कई बार टारगेट पर चीज भेजी जाती है, कई तो ऐसे तंत्र किए जाते हैं कि प्रॉपर लीवर को पकड़ लिया हो, जैसे कई लेडीजों का यहाँ से कलेजा किसी ने पकड़ लिया, कई बार ऐसा ऐसा दिखता है कि कलेजा पकड़ रखा है मेरा, मेरा कलेजा पकड़ रखा है, मेरे हार्ट की धड़कन तेज बढ़ती है एकदम, मेरी धड़कन बहुत तेज है, मेरे मेरे फेफड़े जो हैं जकड़े पड़े हैं, मुझे सांस लेने में तकलीफ है। तो ये जो कई बार बीमारियाँ उत्पन्न होती हैं, ये करा कराई की वजह से भी उत्पन्न होती हैं। बहुत सारी आत्माएँ इस प्रकार की योनियों में गई होती हैं, इस प्रकार की आघात मृत्यु में हुई हुई होती हैं, जिनका मानो होना नहीं होता, जो इस प्रकार से मानो तड़प तड़प के मरी हुई है, अकाल मृत्यु मरी है, और बे मानो उनको पता नहीं लगता कि मेरे साथ हुआ क्या।
अकाल मृत्यु में।
जो जैसी स्थिति में जाता है वैसी ही स्थिति उसकी सामने वाले की बॉडी में भी आकर करता है, जो जिस स्थिति के अंदर गया हुआ होता है और मरा होता है, कोई तड़प के मरा है, कोई कोई डूब के मरा है, तो कोई सांस घुट के मरा हुआ है, तो उसी प्रकार की जो आत्मा जिसके शरीर पर जैसी फीलिंग वैसी ही फीलिंग का मूवमेंट जो है बॉडी में होने लग जाता है, वैसी प्रकार का असर जो है बॉडी के अंदर आने लग जाता है।
मरा हो। कोई डूब गए, कोई एक्सीडेंट।
और फिर अब जब बॉडी में असर आता है तो उसी प्रकार से वो आपको भी उसी प्रकार का बना देता है। उसी प्रकार आपके लीवर, आप डॉक्टरों के पास जाते हो, आपकी रिपोर्ट में कुछ होता नहीं है, रिपोर्ट देखते हो भी नेगेटिव है, लेकिन शरीर में कोई ऐसा रोग है नहीं, आगे ऐसा दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन रोग है तो है का, दिक्कत शरीर में एज it is है। तो दिक्कत आपके नहीं है, जो आपके शरीर के अंदर है उसको दिक्कत है, उसको प्रॉब्लम है, उसे शरीर से हटाना पड़ेगा। उसे शरीर से हटाने के लिए आपको हनुमान जी की शरण को लेना पड़ेगा। और मजबूरी है, कलयुग के प्रधान रा, रूप के जो शक्ति है वो हनुमान जी ही है। और हनुमान जी की शरण में जाने से आप रोग मुक्त हो जाओगे। देखो, बाबा चाहे तो क्या नहीं कर सकते, परमात्मा चाहे तो क्या नहीं कर सकते। बताओ, आपके शरीर में बीमारी सब खत्म हो सकती है। कुछ इसमें कर्म भी आपके इंटरफेयर हो जाते हैं, जो आपके पिछले कर्म होते हैं वो भी आकर किसी ना किसी रूप में बीमारी का रूप ले लेते हैं, वही भूत प्रेत का रूप ले लेते हैं, वही कर्म कहीं ना कहीं आकर बीच में अटक अटक जाते हैं। तो इस प्रकार के कार्रवाई करे भी जो आपने होती है हमारे शरीर के अंदर, ये कहीं ना कहीं संकटों की देन भी होती है। और कई बार ये भी नहीं है कि सारी चीज संकटों की है। आपकी रिपोर्ट में अगर कुछ आ रहा है तो उसकी बात अलग है, उसमें भी लेकिन संकट का रोल हो सकता है। ये भी मैं आपको बताऊं, संकट का रोल उसमें भी हो सकता है। अब जैसे किसी को कई बार कई बार रिपोर्ट में कोई बीमारी उत्पन्न हो गई, लेकिन दूसरी जगह रिपोर्ट करवाते हैं वहां पर कुछ नहीं आई, वहां पर नेगेटिव है। ऐसा भी होता है, दो बार रिपोर्ट करवा ली फिर नेगेटिव है। और ये संकट भी कई बार ऐसे कार्य कर देते हैं, टारगेट पे चीज भेजी गई होती है, खत्म करने के लिए चीज भेजी गई होती है, पागल बनाने के लिए चीज भेजी गई है, मेंटली हरासमेंट करने के लिए चीज भेजी जाती है, बहुत सारी चीजें करने के, किसी का दिमाग खराब रहे, 24 घंटे क्रोध उत्पन्न रहे, डिप्रेशन में आ जाए, बीमार हो जाए, लंबा बिस्तरे पड़ जाए, तो ऐसे कार्य करने के लिए भी चीजें भेजी जाती है।
डिप्रेशन में रहे, नींद में।
तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता।